मेरा समाज मेरा साहित्य, Ajay Navaria जी, ChandraBhan Prasad जी और Vivek Kumar जी हमारे साथ हैं। Vivek Kumar जी, कई सवाल हैं। मेरा समाज से मतलब पहले है क्या? क्या वो मेरा समाज वो समाज नहीं है जिस समाज में हम रहते हैं, या वो समाज है जो जाति से हमें जोड़ता है, या वो समाज है जिस समाज को लेकर हम सोचते हैं कि एक बेहतरीन समाज होना चाहिए जिसमें हर चीज़ की स्वच्छंदता हो, बराबरी हो? कौन किस समाज का जिक्र हम करते हैं?
उठा के बोले।
बिल्कुल।
देखिए, आपने प्रश्न पूछा है, मैं एक समाजशास्त्री हूँ तो डेफिनेशन तो समाज समाज की दे सकते हैं, लेकिन वास्तविकता यही है कि जिस समाज में व्यक्ति का व्यक्ति से एक बराबरी का ताना बाना हो, रिश्ता हो, वही वास्तविक एक समाज है। अब भारतवर्ष जैसे ऊर्ध्वाधर समाज में जिसकी संरचना के अंदर ऊंच नीच और क्या कहना चाहिए छुआछूत सब कुछ बनी हुई है, वो भी एक समाज है। लेकिन हम क्योंकि सभ्य समाज के अंदर रह रहे हैं तो हमें ये करना पड़ेगा कि क्या हम अंतरक्रिया, इंटरैक्शन के रूप में उसकी परिस्थिति, उसका स्टेटस और उसकी भूमिका, इसमें कम से कम समानता ला सकें, तब कहीं एक समाज बनेगा। जो कि मुझे लगा कि आपने देखा होगा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी जब परिभाषित कर रहे थे हिंदी साहित्य को, तो उन्होंने कहा किसी समाज का साहित्य उस समाज की जनता की चित्रवृत्ति का प्रतिबिंब होता है, संचित चित्रवृत्ति का प्रतिबिंब होता है।
हाँ, संचित प्रतीत होता है।
लेकिन उन्होंने ये तो बताया, लेकिन उन्होंने वो समाज की जनता के बीच के ताने बाने को नहीं बताया। और वहां पर जब उन्होंने उद्धरण प्रस्तुत करने शुरू किए तो उन्होंने एक मुझे बड़ा अचंभा होता था कि आ, आ, आपके बुंदेलखंड की एक जुमला उन्होंने प्रस्तुत किया जिसमें लिखा था तेरह बरस कुकुर जिए और बरस बारह बरस कुकुर जिए, तेरह बरस सियार, बरस अठारह छत्री जीवे, आगे जीने को धिक्कार। तो ये जो एक तरह से सामाजिक ताने बाने का उदाहरण उन्होंने प्रस्तुत किया, तो मैं समझ गया कि वास्तविकता में ये जो साहित्य है वो समाज का तो दर्पण नहीं, किसी विशिष्ट समाज का दर्पण जरूर नजर आ रहा था। तो अगर वो समेकित नहीं है और वो समेटे हुए नहीं है तो मुझे लगता है कि समाज की संकल्पना संपूर्ण नहीं होगी।